अरे भाई केतना सुन्दर सम्मार लिखा है अगर किसी माता का पुत्र मान लो किसी नशे में डूबा हुआ है कोई नशा कर रहा है और गलत नशा है आपको लग रहा है कि ये नशे में डूबा हुआ है आपको लग रहा है थे गलत जगा पर धूब गया है आपको लग रहा है मदरापान में, मांद साहर में या अधीक अधीक जो भी नशे होते हैं जितने भी नशे उसमे धूब चुका है और मा उसको समझा रही है हमें जो शिव महापुरान के माते हम से सास्तर कर रहा है कि आप 32 पूर्णिमा के बरत्र हैं उसमें करना क्या है आप केवल जिस दिन बरत्र है रात्री के समय पर बोई भी मीठा कुछ भी सामगरी आप चंदर की रोशनी में चंदर को अर्ग देने के बाद पूजन करने के बा आए उसको पूर्णिमा के दूसरे दिन उसको खिला अब धीर धीर खिलाना चालू करेंगे जिस नशे में वो डूबा हुआ उस नशे से उस छूट ना पराराम हो जाएगा तो पूर्णिमा ब्रत करके तो देखो तीसरे में तुमें जिर्ग दिन